और यहाँ पे आज का फर्स्ट ना प्रश्न है कि ग्रेफाइट किस प्रकार का क्रिस्टल है, तो और किस प्रकार का क्रिस्टल कहेगा तो ये आयनिक क्रिस्टल हो जाएगा दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर वहीं पूछता कि ग्रेफाइट में कौन सा बंधन पाया जाता है तो इसमें सहसंयोजक बंधन पाया जाता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि पिंड केंद्रित घनाकार इकाई सेल में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि पिंड केंद्रित घनाकार इकाई सेल में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है, तो इसमें होती है या दो होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। आप अपना आंसर मिलाते चलेगा दोस्तों और लास्ट में कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। ये सभी इंटरनेट पर जारी हुए प्रश्नों का सेशन है दोस्तों, यानी कि इसमें पाँच सेट होने वाले हैं। पाँच सेट को अच्छे से तैयारी कर लेते तो नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन से इसी से ही रहने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि विलयन के अणुसंख्या गुणधर्म का उदाहरण है घनत्व, द्रव्यमान, ताप और क्वथनांक का उन्नयन। तो हम लोग जानते हैं कि विलयन का अणुसंख्या गुणधर्म का उदाहरण हो जाएगा वह क्वथनांक का उन्नयन, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ सबसे अधिक हिमांक अवनमन उत्पन्न करता है, K two S O four, N A C L, urea या ग्लूकोज। यहाँ पे सबसे अधिक पूछा है तो सबसे अधिक हिमांक अवनमन वो करेगा तो वह तो K two S O four ही करेगा दोस्तों, यानी कि जो ऑप्शन नंबर ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। इसका पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए दोस्तों। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, ठीक। तो द्रवित NaCl के वैद्युत अपघटन के कैथोड पर मुक्त होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पे इसको कैथोड वाला को जरिया बनाइए, तो क्या क्लोरीन, सोडियम, सोडियम अमलगम या हाइड्रोजन। तो द्रवित NaCl, NaCl तो है ही यहाँ पे, तो अपघट वैद्युत अपघटन के कैथोड पर मुक्त क्या होता है, तो आपका आंसर अब तक आ गया होगा कि इस पर सोडियम होगा। कैथोड कहेगा तो कैथोड पर तो Na plus रहता है, तो कैथोड पर तो पॉजिटिव आवेश रहता है। अगर वहीं एनोड कहता तो एनोड पर Cl है तो Cl पर माइनस चार्ज रहता है, तो यहीं सोडियम के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा कि कैथोड पर जो मुक्त होगा वो सोडियम होगा। अगर एनोड कहता तो वहाँ क्लोरीन इसका राइट आंसर हो जाता, लेकिन यहाँ पे कैथोड का बात किया गया है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि एक इलेक्ट्रोड का मानक ऑक्सीकरण विभव प्लस से जीरो दशमलव जीरो सेवन सिक्स वोल्ट है, तो इसका मानक अवकरण विधि विभव क्या होगा, अवकरण विभव पूछ लिया गया है। तो इसका जो अवकरण विभव होगा यह माइनस में जीरो दशमलव सात छः वोल्ट हो जाएगा, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। ऑक्सीकरण विभव यहाँ पे प्लस में है वहीं, तो वहीं जब मानक अवकरण विभव जब ज्ञात करेंगे तो ये इसका माइनस में आता है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन में जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे सेवन प्रश्न है।
कि चीनी के प्रतिलोपन को ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज बनाने की अभिक्रिया को निम्न प्रकार से दर्शाया जाता है। यहाँ पे देखते हैं C C twelve O H twenty two O eleven और एच टू से जब प्रक्रिया करते हैं अम्ल के माध्यम से यानी कि एच प्लस आयन से, तो यहाँ पे ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में यह टूट जाता है, ठीक। तो यहाँ पे यह अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो आपका आंसर आएगा छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, जो कि बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे, ये तो प्रश्न देखते ही आपका आंसर आ गया होगा कि किसी अभिक्रिया का वेग निम्नांकित प्रकार से व्यक्त किया जाता है, ठीक। और वेग के बराबर K into A square into B, तो इस अभिक्रिया की कोटि क्या होगी, तो यहाँ पे ए स्क्वायर है, तो हम जानते हैं कि गुना में जो पावर रहता है वह जुटता है, तो यहाँ पे इसका पावर बी के पावर कुछ नहीं है तो एक है और इसका पावर दो है, तो एक और दो मिलकर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो अभिक्रिया की कोटि होगी वह तो तीन ही आएगी दोस्तों, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से कोलाइडी कणों का गमन क्या कहलाता है। जल्दी जल्दी में ये नहीं लगा दीजिएगा कि टिंडल प्रभाव ही कहेंगे, बिल्कुल ही गलत हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे प्रश्न को आप सही से जरूर वहाँ पे जब बोर्ड एग्जाम देने जाते हैं तो प्रश्न को आप सही से जरूर पढ़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि अब की बार का लक्ष्य है पैंतीस में पैंतीस, एक भी कम नहीं होना चाहिए दोस्तों। ये हमारा सौ परसेंट गारंटी है कि आप लाएंगे ही इस साल पैंतीस में पैंतीस। तो यहाँ पे प्रश्न को अच्छे से पढ़िए कि विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से कोलाइडी कणों का गमन क्या कहलाता है, तो यह विद्युत कण संचलन कहलाता है। इसे आप आसानी से याद कर सकते हैं, विद्युत कण संचलन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि प्राकृतिक वह प्राकृतिक पदार्थ जिससे धातु का निष्कर्षण फायदेमंद यानी कि अधिकतम फायदेमंद होता है तो वह क्या कहलाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि वह प्राकृतिक पदार्थ जिससे धातु का निष्कर्षण फायदेमंद होता है वह तो अयस्क ही होता है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि साइनाइड विधि द्वारा प्राप्त धातु होता है क्रोमियम, कॉपर, सिल्वर और एल्युमिनियम। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों कि साइनाइड विधि द्वारा प्राप्त धातु होता है तो ये तो सिल्वर होता है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह सही आंसर हो जाएगा, silver is the right answer for this question. और यहाँ पे आप देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता। ये तो हलवा सवाल अब आपको लगता होगा कि इनमें से कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है, तो हाइड्रोजन बंधन यहाँ पे जो फोन हो गया फोन, तो नाइट्रोजन जो कि है यहाँ पे बनाएगा और ओ यहाँ पे एच बॉन्ड बनाएगा और ये एच एफ ये भी बनाएगा, लेकिन जो ए सी एल है ये नहीं बनाएगा, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे एसेट यानी कि सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, तो यहाँ पे टू एट एट और यहाँ पे टू, तो जाहिर सी बात है इसकी बाहरी कक्षा में दो ही इलेक्ट्रॉन है तो दो ही ऑक्सीडेशन नंबर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देखेंगे कि प्रबल अम्ल इनमें से बताना है कौन सा यौगिक है। तो निम्नलिखित में यौगिक में से यहाँ पे सबसे प्रबल अम्ल कौन सा है? H C L, H F, H B R या एच आई। तो आपका आंसर अब तक आ गया होगा कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। जो एच आई होता है ये सबसे प्रबल अम्ल होता है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पंद्रह नंबर जो प्रश्न है कि गोताखोरी में श्वसन हेतु यंत्रों में किन गैसों का मिश्रण होता है। जब हम जानते हैं कि जो पनडुब्बी होते हैं, जो व्यक्ति पनडुब्बी के रूप में जाते हैं पानी के अंदर, तो उसमें वो अपने पीठ पर एक लादा हुआ एक टंकी लिए रहते हैं, ठीक। तो वह सांस लेने के लिए रखे रहते हैं टंकी को, तो वही टंकिया में कौन सा गैस, गैसों का मिश्रण होता है? तो आपका आंसर आएगा हीलियम, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, जो कि बिल्कुल ही राइट आंसर है, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और आज का मोटिवेशनल कोट है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मंजिल का मज़ा भी आएगा। यानी कि इस साल तो पंद्रह में सॉरी पैंतीस में पैंतीस तो लाना ही है दोस्तों, यानी कि अपना मेहनत जारी रखिएगा जब तक एग्जाम ना बीत जाए। अगर इस सेशन को अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो इससे क्वेश्चन बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं दोस्तों। तो आपको मंजिल भी मिलेगी और मंजिल का मज़ा भी आएगा जब आपका रिजल्ट आएगा, तो इतना खुशी होगा दोस्तों। आप एक बार ज़रूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा जब आपका रिजल्ट आए दोस्तों, यही हम आपसे उम्मीदें रखे हैं। और यहाँ पे संक्रमण तत्वों का स्थान आवर्त सारणी के अंतर्गत आता है। S block of elements, P block, P block के तत्व, डी ब्लॉक ऑफ एलिमेंट्स और एफ ब्लॉक ऑफ एलिमेंट्स। तो आपका आंसर अब तक आ गया होगा कि संक्रमण तत्व का स्थान आवर्त सारणी के आता है डी ब्लॉक ऑफ एलिमेंट्स में, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। जो भी उम्मीदें हैं आपकी माता पिता का वो आप पर ही निर्भर है दोस्तों। तो आप जो बचे हुए समय है उनमें इतना मेहनत कर दीजिए कि आपका अगर अस्सी परसेंट बनता हो एग्जाम में तो आपका नाइन्टी परसेंट एग्जाम में आए, ये हमारा सौ परसेंट गारंटी है कि आप ला सकते हैं। इतना मेहनत कर दीजिए इससे बचे हुए समय में। और यहाँ पे आप देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन प्रथम संक्रमण तत्व के श्रेणी में श्रेणी का सदस्य नहीं है। यहाँ पे सदस्य नहीं पूछा है दोस्तों, तो क्रोमियम होता है, ये भी होता है, लोहा भी होता है और एमएन भी होता है, और जो मैग्नीशियम होता है ये नहीं होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे लेंथेनाइड संकुचन किस तथ्य के लिए उत्तरदायी है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि लेंथेनाइड संकुचन किस तथ्य के लिए उत्तरदायी है, तो आपका आंसर आएगा जो कि बिल्कुल ही राइट आंसर होगा, जेड और एच एफ की त्रिज्या लगभग समान ही होती है, यानी कि लगभग बराबर ही होती है दोस्तों, जेड आर और एच एफ की त्रिज्या। तो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पूछ लिया गया है कि संक्रमण धातु के आयनों में कौन प्रतिचुंबकीय है? तो यहाँ पर संक्रमण धातु के आयनों में पूछा है, तो ये तो लोहा और निकेल और एफ ये सभी तो ये लौह चुंबकीय होते हैं। तो यहाँ पे जो जेड होती है ये प्रतिचुंबकीय है, ये अणुचुंबकीय हो जाएगा कॉपर। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा, जो कि प्रतिचुंबकीय गुण दर्शाता है जेड है यानी कि जस्ता। और यहाँ पे देखेंगे कि जटिल ion C U N S three whole four के पावर यहाँ पे टू प्लस है कि संरचना वर्ग तलीय है, तो उस जटिल आयन की आयन में कॉपर का प्रसंकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन पूछा है। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है इसमें कि इसमें डी एस पी टू होता है हाइब्रिडाइजेशन, यानी कि जो सी है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखने का प्रयास करेंगे P T C two H four C L three में पी टी की ऑक्सीडेशन नंबर ज्ञात करना है, तो इसका तो ऑक्सीडेशन नंबर टू आता है दोस्तों, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड का आईयूपीएसी नाम पूछ लिया गया है, आईयूपीएसी नाम, तो सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड का आईयूपीएसी नाम होता है दोस्तों। तो वो आपका आंसर भी आ गया होगा कि टू क्लोरोब्यूटेन, टू क्लोरोब्यूटेन को ही सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में किस विधि द्वारा प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी अल्कोहल में विभेद किया जाता है। तो आपका आंसर भी अब तक आ गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा कि ये सभी के साथ विभेद किया जा सकता है, उपयुक्त सभी, ऑल ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे कि निश्चेतक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, क्लोरोफॉर्म, एसिटिलीन, आयोडोफॉर्म या मीथेन। निश्चेतक उसे कहते हैं दोस्तों जब हम लोग देखते हैं कि ट्रेनों या बसों में जो मनुष्य के मुंह पर नहीं होता है कि रुमाल फेंक कर उसको बेहोशी कर देते हैं, वही निश्चेत निश्चेतक होता है, तो वही उसमें क्लोरोफॉर्म सूंघा दिया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा, chloroform is the right answer for this question. Session अच्छी लग रही हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और इसका सब्जेक्टिव चाहते हैं तो जरूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा, आपके सामने सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और यहाँ पे कैल्शियम एसीटेट को गर्म करने से निम्नलिखित में कौन प्राप्त होता है, कैल्शियम एसीटेट को कहा, एथिल एसीटेट, एसीटोन, फॉर्मल्डिहाइड या एसिटल्डिहाइड। तो इसमें एसीटोन का निर्माण होता है, ठीक। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और या, ये जो देख रहे हैं कि अल्कोहल में कौन रहता है, इससे रिलेटेड हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में रहेगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कि अल्कोहल में जो रहता है क्रियात्मक समूह, तो वो तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और जो सी है ये कीटोन होता है, सी कीटोन, कीटोन। और ये जो है ऑप्शन नंबर बी ये एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड हो जाएगा और ये एमाइड हो जाएगा, एमाइड। और एक आता है C double bond O H, यानी कि ये कार्बोक्सिलिक एसिड का ये होता है, ठीक। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न को आप देख रहे हैं कि निम्नलिखित में कौन एल्डिहाइड और कीटोन में विभेद कर सकता है, एल्डिहाइड और कीटोन में कौन विभेद कर सकता है। तो आपका आंसर भी आया होगा जो कि बिल्कुल ही राइट आंसर है Fehling William. Fehling William is the right answer for this question, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। और प्राइमरी एमीन का क्रियात्मक समूह कौन सा है, प्राइमरी एमीन का पूछा है। तो हम जानते हैं कि C S three C H two और यहाँ पे एन एच टू को हम लोग प्राइमरी एमीन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। अगर वहीं सी एस मान लीजिए यहाँ पे हम इसको हटा देते हैं और यहाँ पे हम यहाँ पे हम सी एच ही रख देते हैं और यहाँ पे हम लोग सी एच थ्री कर देते हैं और यहाँ पे हम लोग एन एच कर देंगे। एन एच एन एच जब कर देंगे ये सेकेंडरी एमीन हो जाएगा और वहीं ये ये प्राइमरी एमीन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर वहीं अगर एन जुटता तो एन अगर जुटता, मान लीजिए कि ये देख लीजिए इस तरह से अगर टर्शियरी एमीन का पूछता तो सी एच थ्री यहाँ पे सी और यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे सी एच थ्री रहता और यहाँ पे अगर एन जुटता तो यहाँ पे तो ये टर्शियरी एमीन का होता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न को आप देख रहे हैं कि तनु एवं अल्प क्षारीय के एम एन ओ फोर के घोल को क्या कहा जाता है। काफ़ी भी भी यही प्रश्न है दोस्तों कि तनु एवं अल्प क्षारीय के एम एन ओ फोर के विलयन को का क्या कहा जाता है। तो इसे ही हम लोग आसानी से कहते हैं कि इसे बियर अभिकर्मक के रूप में इसे जानते हैं दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है आपका आंसर सही हो जाएगा। बिल्कुल ही आसानी तरीके से हम लोग पैंतीस में पैंतीस ला देंगे दोस्तों इस साल, पूरा विश्वास रखिए दोस्तों। इतना रिवीजन करवा देंगे परीक्षा से पहले कि ये थर थर कांपे कांपेगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की आखिर हम सत्तर में से पैंतीस बनाए किसका, यानी कि सत्तर में लगभग आपको साठ प्लस क्वेश्चंस का आंसर मालूम रहेगा पहले से ही, तो आप चुन चुन के बनाइएगा, यानी कि नहीं कहते हैं कि दुश्मनों को चुन चुन कर मारेंगे, तो उसी तरह से हम लोग चुन चुन कर बनाएंगे पूर्णतः सत्तर में से पैंतीस ऑब्जेक्टिव, यानी कि धाकड़ तरीके से ही तैयारी कराएंगे इस बार। फिनॉल को जास्ता चूर्ण के साथ उबालने पर निम्नलिखित में क्या बनता है, नाइट्रोबेंजीन, एनिलीन, बेंजीन या जिंक फिनॉक्साइड। तो जब फिनॉल होता है, यहाँ पे फिनॉल का सूत्र देख लीजिए, फिनॉल का आकृति, आकृति भी पूछा जाता है, आकृति, ठीक। तो यहाँ पे फिनॉल को जास्ता चूर्ण के साथ जब अभिक्रिया करते हैं तो उस समय बेंजीन का निर्माण होता है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बेंजीन, यहाँ पे सी सिक्स ए सिक्स ये बेंजीन का क्रियात्मक समूह है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह पूछा है, हम लोग नहीं वहाँ पे देखे थे अलग से कि सी सी डबल ओ और एच ये क्रियात्मक समूह होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। ये कीटोन का हो गया ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर ए है ये एल्डिहाइड का हो गया, ऑप्शन नंबर जो डी है वह अल्कोहल का हो गया, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि एक कार्बनिक यौगिक की अभिक्रिया N H C O three के संतृप्त जलीय विलयन से कराने पर फुदफुदाहट का आवाज़ होती है, ठीक, फुदफुदाहट यानी कि फुदफुदाहट की होती है। निम्न में से वह कौन सा यौगिक है, यहाँ पे आप यौगिक बताना है। तो जो यौगिक यहाँ पे है दोस्तों वो तो एसिटिक एसिड होता है, एसिटिक अम्ल। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और एसिटिक अम्ल की बात करें ये सिरका में पाया जाता है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पूछ लिया गया है कि एस्टर को निम्नलिखित में किस सूत्र से व्यक्त करते हैं, एस्टर का पूछ लिया गया है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो एस्टर को हम लोग जानते हैं, यहाँ पे एस्टर का ये और यहाँ पे सी और डबल बंड ओ फिर ओ आर, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे नाइट्रो एल्केन, नाइट्रो एल्केन के अवकरण से क्या बनता है, नाइट्रो एल्केन के अवकरण से जो बनता है, आपका आंसर भी आ गया होगा कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो जो यहाँ पे नाइट्रो एल्केन का अवकरण से प्राइमरी, प्राइमरी एमीन बनता है, यानी कि जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा, प्राइमरी एमीन, यानी कि C H three C H two और यहाँ पे एन एच टू हो, हो जाएगा। ये प्राइमरी एमीन है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में इसका राइट आंसर दिया हुआ है। और यहाँ पे देखेंगे डी एन ए और आर एन ए में भस्म उपस्थित है, यानी कि इनमें से दोनों में ऐसी कौन सी स्थिति आती है जो दोनों में समान होती है। तो यूरेसिल तो ये आर एन ए में उपस्थित है तो इसमें ये गलत हो जाएगा, और यूरेसिल तो ये भी आर एन ए में उपस्थित है तो ये भी गलत होगा, और थाइमिन जो होता है ये, ये होता है डी एन ए में, जो कि ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें समान दर्शाना है तो समान वही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब तक आप दे दिए होंगे कि गुआनिन, एडेनिन और साइटोसिन जो होता है ये दोनों में लगभग समान होता है, यानी कि हंड्रेड परसेंट ये समान रहता है, और असमान वहाँ रहता है जो डीएनए में थाइमिन उपस्थित रहता है, लेकिन वहीं आरएनए में यूरेसिल उपस्थित रहता है, वो इसीलिए वह असमान है। लेकिन यहाँ पे ये जो तीन होता है गुआनिन, एडेनिन और साइटोसिन, ये समान रहता है दोनों में, तो वहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे कि निम्नलिखित में साधारणतया मानव शरीर द्वारा नहीं बनाए जाते हैं, एंजाइम, विटामिन, प्रोटीन और हार्मोन। तो मानव शरीर के द्वारा वही नहीं बनाया जाता है विटामिन, क्योंकि ये विटामिन जो होता है ये अलग से हम लेते हैं, तो वहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे देखेंगे कि निम्नलिखित में किस बहुलक में एमाइड बंधन पाया जाता है, एमाइड बंधन, तो एमाइड बंधन जाहिर सी बात है नायलॉन सिक्स सिक्स में पाया जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगला जो सेशन आएगा वह इससे अधिक आएगा दोस्तों, यानी कि सत्तर तक ऑब्जेक्टिव रहेगा। इस सेशन में बस इतना ही। अगर सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नहीं जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीद के साथ। तो आज के लिए इतना ही, thank you.